पुनीत मिश्रा और बिना लाग लपेट के ना इधर ना उधर सिधे पुनीत की खबर पुनीत आपके हाथ में क्या है मेरे हाथ में है यह देखे यह है मेरे हाथ में अब आपको इसको क्या समझ में आ रहा होगा यह क्या दिख रहा है आपको दिखाए यह इरान है लिखा हुआ है और यह लिखा हुआ है इसराइल और यह लिखा हुआ है इसराइ हैं ये है कुंडली क्या है कुंडली और ये कुंडली ही तै करने वाली है क्यों कि Bi allied में क्या हो रहा है कल रात को क्या हुआ यह ख़वर सब को मालूम है कि अचानक से एजिरायल एक तरह लेगनान पर अटैक की लेकिन लगातार बार-बार जब हनिये की इसमाइल हनिये की हमास के चीफ की हत्या हुई थी तब ईरान ने कहा था हम बदला ले बिल्कुल और तब हम बैठे ते और चर्शा कर दे क्या इरान हमला करेगा इसराइल के उपर लेकिन तब कुछ नहीं हुआ इरान ने धमकाया चम तो हिजबुला को जमीन से साफ कर देना है नेतन याहू ने ये तै कर लिया था और कह दिया था कि हम तो जमीन से साफ करके ही डम लेंगे कोई हमको रुक नहीं सकता उसके बाद नसर अला को मार गिराया गया फिर भी हमले थम नहीं रहे थे और इसके बाद ये हुआ है कि एरान ने कर दिया हमला इसराइल के उपर कल राद 200 मिसाइलें दाकी हैं और वहाँ पर साहिनन बजने लगे हाहा कार मच गया ये समझ लीजिए इसराइल में इसराइल की तरफ से अपने नागरिकों को कह दिया गया कि आप बंकर में छुप जाईये सेफ शेल्टर जो बनाए गए है वो भारतीं के दोरे ही बनाए गये वहाँ पर सबसे बड़ी बात यह यह है कि वहाँ पर जो भारती हैं उनके दोरे ही यह थैयार किया गया खैर यूँए एक खबर अलग है कि अब हम तै करेंगे कब कैसे कहां हमला करना है कहां जवाब देना है बहुत भरी पड़ेगा इरान को यह हमला यहां तकि यूएन चीफ की एंट्री पर भी रूने बैन लगा दिया रोक लगा दिया इस लिए क्योंकि अभी हम बीते दिनों देख रहे थे कूब खेल चल रहा था यह आंकडे जो है इसके बारे में हम आएंगे इस पर बात करेंगे लेकिन खूब खेल चल रहा था और हो य रोकना होगा हर हाल में रोकना होगा और यह जो चल रहा है यह तुरंत रुकना चाहिए गरीब लोग मसलूम लोग बच्चे सबकी मौत हो रही है यूएन में यह बड़ा मुद्दा उठा था और यूएन में ही इसराइल के प्रधान मंतरी बेंजमिन नेतन याहू ने कह द चूट और शूट शूट बिल्कुल और उसके बाद फिर क्या हुआ उसके बाद दिल्चस्प क्या है अपढ़ना कि केवल यह नहीं हुआ यह एक ऐसी घटना थी जिसने सब को चौँका कर रग दिया कि यह क्या हो गया ख़बर यह आई कि एरान के ही एक बंदे ने जो वहा पना शूरू कर दिया इसराइल ने और हूथी जो है उन्होंने यह किया कि इरान की तरफ जाने का रुख किया कुछ कमांडर्स थे हेलिकॉप्टर में सवार हुए यमन से चले कमांडर्स थे हेलिकॉप्टर में सवार हुए हिजबुला के कमांडर्स थे हूथी कमांडर्स झालच में कि अमकंद्ट को जये मों हुए में मॉशा क्व Migi Q of Karma को य спасiasmus अचा हरा उसके लिइन का इस तरीके उस ने हमला किया लवनान में किस तरीके से पहले पेजर वद्वाइ चालच से गया कि वहाँ पर आप सूचिए आपके देश में अचानक से रेडियो पर संदेश बजने लग जाए कि आप इस इलाक्य को खाली करते हैं क्योंकि यहाँ पर आतंकी छुपे हुए हैं और हम आपके खिलाफ नहीं उनके खिलाफ ऑपरेशन चला रहे हैं लेबनान के प्रधान फेकने लगे थे देखा था हमने तस्वीर देखी थी तो उसके बाद इरान ने कर दिया हमला इसराइल के ऊपर और उसके बाद यह तस्वीर के ऊपर हमको चर्चा करनी पड़ रही जिए अब ये जो है ये है ग्लोबल पावर फायर इंडेक्स Global Power Fire Index मतलब इसमें है 145 मुलक पूरे दुनिया के 145 मुलकों का ये एक्चिल में एक डेटा इकठा किया जाता किसके पास कितनी ताकत है कौन किस नंबर पर खाबिज है तो देखिए पहले नंबर पर तो ये समझ लीजी जो अपने आपको मुखिया जी कहते हैं अमेरिका पहले नंबर पर उसी के पास सबसे ज़्यादा ताकत पूरी पूनीत मैं आपको इंट्रप्ट कर रही है लेकिन बहुत इंट्रेस्टिंग है ये अलग अलग चीज़ें है एक्टिव पर्सनल कितने हैं पर्चेस पावर फॉरिन रिजर्व कितना है डिफेंस बजट कितना है एरपोर्ट्स रेलवे रोडवेस ये सारी चीज़ें है और इसके हिसाब से अगर दोनों का कंपैरिजन अगर हम करें इरान और इसराइल का तो इरान है ग्लोबल पावर फायर इंडेक्स में 14 हुए नमबर पर जबकि इसराइल है 17 हुए नमबर पर नीचे है ताकत इरान की ज्यादा है जो आंकड़े बता रहे हैं वो पॉपुलेशन इरान की ज्यादा है जाहिर सी बात है और इसराइल की तो एक करोड भी पॉपुलेशन नहीं है जबकि आप देख सकते हैं कि पॉपुलेशन के मामले में इरान जो है वो 17 नमबर पर है अच्छा आपके हाथ में इरान है मेरे है इनके पास बाइस हैं अच्छा फाइटर्स देखें यहां पर दस हैं 16 मेरे है एकतिस ट्रांस्पोर्ट चालेश है साथ है यहां पर थीमिशन है ज्यादा अंके गWeur 96 इया धान compress UK हेलिकॉप्टर 29 हैं इनके पास 32 है ठीक है अब आगे बड़े पुने जी ठीक है तो यह अटाकिंग हेलिकॉप्टर 34 है और अटाकिंग हेलिकॉप्टर 14 है देखिए उसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि एरक्राफ्ट केरियर्स जो है वो इरान के पास भी दी है मेरे खाल से इसराइल के पास भी नहीं है एरकाफ्ट केरियर्स एकसोपैटालिस मतलब 0 जीरो एकसोपैटालिस मिलकों में अगर आपकी राणकिंग 145 ही है यह राणकिंग है तो यह इस हिसाब से हेलिकॉप्टर केरियर डेस्टॉयर इनके पास यह नहीं है तो कुल मिलाकर यह है और माइन वारफेर, ओयल प्रोडेक्शन्स, ये सारे जीरो हैं, और ये इरान के पास अगर देखें, तो कुल मिलाकर ओवराल रेटिंग देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगे बताने को, ओवराल रेटिंग में इरान 14th नंबर पर है, और इसराइल ज इसराइल के ओपर इरान ने हमला किया, और यूएस ने कहा, अपने ट्रूप्स को कहा, कि आईए जो मिसालें चोड़ी जारी हैं, इसको रास्ते में नश्ट करो, इसको खत्म करो, और अब ये अमेरिका ने भी कह दिया, कि हम तो आपको बार बार समझा रहे थे, अमेरिका इसराइल को, इसा हो सकता है, अमेरिका की तरफ से ये कहा जा रहा है, कि हमने पहले ही बता दिया था, अमेरिका ने ये भी कह दिया है, कि आपने करके ये गलत कर दिया, इरान को कह दिया है, कि आपने ये करके ये गलत कर दिया, लेकि इरान अकेला नहीं है, इरान इतना यह परिस्तिती बनी हुई है चारों तरफ से घिरा हुआ है इसराइल लेकिर उसके बावजूद भी कह रहा है कि हम शांत नहीं बैठेंगे जवाब देंगे और जवाब कैसे देता देखिए अगर ग्लूबल फायर पावर इंडेक्स यह देखिए दोनों का अगर आप देखे सूचैनारी बिल्कुल बिल्कूल और देखिए हैं हम किसी का पक्शनी ले रहे हैं हम तो यहाँ बात कर रहे हैं कि अभी परिस्तिति यहां जो खबरे आती हैं उसकी हम बात करते हैं हम किसी का पक्षन ही लेते हैं यहां पर कि किसके पात लेकिन इसराइल ने क्या किया आप देखिए इसराइल ने अटैक लेबनान पर डारेक्ट किया ही किया लेकिन जिस तरीके से उसने हैवॉक महां पर क्रिएट कर दिया उसक समाका हो जाता है, वहाँ पर डॉक्टर्स की तरफ से कहा गया कि मैंने अपने जीवन में इतनी आखे नहीं निकाली, जितनी की मुझे इस घटना के बाद निकालनी पड़ी, इसको बोलते हैं हैवक क्रियेट करना, नसर अललाह की मौत होती है, उसके बाद खामनेई को सेफ प करवाई हुई, या पhin घाजा में करवाई हुई, या लिबनान में जो लोग चाल, यह सारी तस्वीरे आई, जहिसी बात है मेडियासी, तस्वीरे आती है, यह सारी तस्वीरे आई हैं प्रभावित हो रहे हैं, लेकिन उसके बाद कल क्या हुआ, कल ये हुआ कि इसराइल के लोग मारे गए, उनके ओपर अटैक हुआ, मुंबई इसराइल में भी अटैक हुआ, गोली बारी होई, कुछ अमलावर गुज गए, वो अटैक हुआ, वो तो आइरन डोम है, नहीं तो कि क्या स्थिती हो सकती थी, ये किसी से चिपी नहीं है, ठीक है, अच्छा, इसके अलावा इरान, प्रोक्सी वार तो छेड़ता ही है, हमको मालूम है, हिजबुला, खड़ा करने वाला कौन, हूती खड़ा करने वाला कौन, और हमास, ये भूलना नहीं चाहिए हमको, कि जो सो लोगों की मौत हुई थी, किसी का पक्ष नहीं है यहां पर, उसके बाद बहुत सारे लोग मारे गए, गाजा में मारे गए, वेस्ट बैंक में मारे गए, लबनान में मारे गए, हिजबुला के कमांडर्स को अगर निशाना बनाया गया, तो आम लोग भी से प्रेशान स्वोलीशन लेकिन आप ऐसे हमले करते रहेंगे और ये अगर ये ताकत दिखाते रहेंगे तो ताकत दिखाते रहेंगे, तो इसी के साथ हमाई तरफ से फिलहाल इतना ही, ठीक है पूरीत? बिलकुल धन्यवाद, बहुत धन्यवाद.